Hello friends, welcome to English literature. Here we are going to discuss our Ncert series. Friends, जैसा कि आपको पता है हम नाइन्थ, टेंथ और 6th Class की पोइट्री सेक्शन को डिस्कस कर चुके हैं और अब हम करेंगे जो हमारा प्रोज सेक्शन रहता है फ्रेंड्स, जो कि 6th Class का ही है। तो इसमें जो हमारा फर्स्ट लेसन है फ्रेंड्स, वो देखना क्या है। फर्स्ट लेसन का नाम है who did Patrick's homework, कि पैट्रिक का होमवर्क कौन करता है। और अगर आपका स्टेट का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाता है तो भी आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है फ्रेंड्स, आपको और डेज मिलेंगे तैयारी करने को। हमारा स्टेट एग्ज़ाम का रिजल्ट आने तक ही जो हमारे फॉर्म है वो फिल कर लिए जाएँगे और आपको मौका भी मिलेगा और आपके लिए एक गो-, गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी है। तो let's start करते हैं बिना किसी देरी के। तो हमारा जो लेसन है, जैसा कि नाम यहाँ पे शो किया गया है कि पैट्रिक का होमवर्क कौन करता है, लेसन का नाम ये है। और यहाँ पे जो हमारा मेन करैक्टर या हम कह सकते हैं जिसके अराउंड जो स्टोरी राउंड करती है, तो वो है फ्रेंड्स हमारे पैट्रिक। पैट्रिक एक छोटा लड़का होता है जिसका बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है जो स्टडी करने में, पढ़ने में, घर जो होमवर्क दिया जाता है वो करने में। तो फ्रेंड्स इसमें ये दिखाया गया है कि क्या आप भी होमवर्क करना पसंद करते हो या आप जो अपना होमवर्क है खुद करते हो या किसी और की <clears throat> help से करते हो। तो यहाँ पे जो बच्चा पैट्रिक है फ्रेंड्स, वो एक हम कह सकते हैं कि एल्फ होता है, एक बोना आदमी हम बोल सकते हैं, उसकी हेल्प से होमवर्क करता है, जिसमें वो सोचता है कि तेरा जो होमवर्क है, जो पैट्रिक का होमवर्क है वो एल्फ करता है, लेकिन वास्तव में जो होमवर्क होता है वो पैट्रिक ही करता है फ्रेंड्स। और कैसे वो एक नालायक या हम कह सकते हैं कि चंचल बच्चे से वो जो बोर होता था पढ़ने से, वो एक अच्छा लड़का बन जाता है, पढ़ाई करता है और ए प्लस, अ, मार्क्स लेता है अपने एग्जाम्स में। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टोरी को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। यहाँ पे जब स्टार्टिंग में हमारी स्टोरी शुरू होती है तो जो पैट्रिक होता है फ्रेंड्स, वो बिल्कुल ही, अ, उसमें किसी तरह का कोई जोश नहीं है, खुश नहीं है वो, क्योंकि उसको होमवर्क करना, स्कूल में पढ़ना ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि वो देखने में तो ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल एक जिसको कुछ नहीं आता हो, अज्ञानी सा लगता है, लेकिन वास्तव में वो कैसा था कि वो कुछ भी कर सकता था, लेकिन उसको होमवर्क होता है उससे काफ़ी ज़्यादा हेट थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक दिन हम देखते हैं कि जैसे ही वो स्कूल से आता है तो फ्रेंड्स वो देखता है कि उसकी जो कैट होती है फ्रेंड्स, वो किसी डोल के साथ खेल रही होती है। तो जैसे ही वो उसके पास जाता है तो वो उसको डोल को उठा लेता है। तो उठाने के बाद उसको पता चलता है कि ये तो बोना आदमी है, एल्फ है, एल्फ है। तो वो उसको उठा लेता है, तो वो बोलता है कि मेरी हेल्प करो, हेल्प करो। जो बोना आदमी होता है फ्रेंड्स, वो उसके चेहरे पे रिंकल्स हैं और वो बोलता है कि मेरी हेल्प करो, हेल्प करो, मैं मुझे वापस कैट के पास मत छोड़ो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि जो एल्फ होता है वो पैट्रिक से कहता है कि तुम कोई भी विश मांग लो बट मेरे, मुझे कैट के पास मत छोड़ो। तो यहाँ पे पैट्रिक उससे कहता है कि मेरे जो सेमेस्टर के एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें अभी थर्टी फाइव डेज रहते हैं, रिमेन्स रहते हैं, तो मेरी हेल्प करवा दो होमवर्क करने में ताकि मेरा जो मैं पास हो जाऊँ, अच्छे नंबर आ सके मेरे। तो यहाँ पे जो एल्फ होता है वो उसकी मदद करता है और कंटिन्यू वो होमवर्क करते हैं। तो वो बताता है कि धीरे धीरे ऐसा होता है कि फ्रेंड्स जो एल्फ होता है उसकी मदद करता है, वास्तव में जो होमवर्क करता है वो पैट्रिक ही करता है। लेकिन जैसे ही मैथ का होमवर्क आता है तो उसको काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन होता है और यहाँ पे एल्फ उसको बोलता है कि मैं तेरी सहायता जब कर पाऊँगा तब मेरे पास बुक्स होंगी, मुझे तो कोई नॉलेज नहीं हिस्ट्री के बारे में। इस तरह से वो, क्योंकि उसका जो टारगेट था वो पैट्रिक को पढ़ाने का ही था कि पैट्रिक मेहनत करना सीख जाए, जो हार्ड वर्क करना सीख जाए। और लास्टली हम देखते हैं कि जैसे एग्जाम्स होते हैं तो जो पैट्रिक होता है उसका ए प्लस आता है फ्रेंड्स। और यहाँ जब लास्ट डे होता है उसके पढ़ने का, एग्ज़ाम से पहले वाला दिन होता है, तो एल्फ होता है वो भी बच निकलता है। वो ये सोचता है कि मैं अब यहाँ से भाग जाऊँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो एल्फ चला जाता है और जैसे ही रिजल्ट आता है तो पैट्रिक होता है वो ए प्लस मार्क्स लेता है अपने एग्ज़ाम्स में। और उसके फादर मदर और जो टीचर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज थे कि एक जो डल बच्चा था, एक जो हम भी कह सकते हैं जिसका कोई भी इंटरेस्ट नहीं था पढ़ने में, वो ए प्लस कैसे लेके आ सकता है। तो यहाँ पे ये जो स्टोरी है फ्रेंड्स यहीं ख़त्म हो जाती है। और यहाँ हम देखते हैं कि पैट्रिक भी लास्ट में यही सोचता है कि जो उसका होमवर्क है वो सारा काम उससे बोने आदमी ने, छोटे आदमी ने किया है। लेकिन जो रियलिटी थी वो क्या थी फ्रेंड्स, वास्तव में जो हाँ, एल्फ होता है उसने ओनली हेल्प की थी, गाइडेंस दी थी पैट्रिक को। जो होमवर्क ऑलरेडी जो होमवर्क था वो पैट्रिक ने ही किया था वास्तव में। ठीक है फ्रेंड्स, और इसी के साथ जो स्टोरी है वो कंप्लीट हो जाती है। अब इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपके, आपको आइडिया हो जाए कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो let's start करते हैं। यहाँ जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो देखना, what was the name of the boy who never did his homework. अब कहता है कि उस लड़के का क्या नाम था जो कि कभी होमवर्क नहीं करता था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया पैट्रिक है वो उस लड़के का नाम था। Of the following which game did Patrick like to play. अब कहता है कि पैट्रिक किस प्रकार के गेम खेलना पसंद करता था। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि हॉकी, बास्केटबॉल और फुटबॉल तीनों ही गेम उसको बहुत ज़्यादा पसंद थे। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा बिल्कुल करेक्ट रहेगा।
अब आगे चलते हैं। What did Patrick hate. अब कहता है कि पैट्रिक है वो हेट किससे करता था। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने बात की डूइंग हिज होमवर्क, तो ऑप्शन नंबर बी रहेगा हमारा करेक्ट, कि उसको अपना होमवर्क करने में काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन होती थी फ्रेंड्स, उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं था होमवर्क करना। ओके फ्रेंड्स, आगे चलेंगे। One day sorry one day Patrick found his cat playing with. अब कहता है कि एक दिन वो कैट को किसके साथ खेलता हुआ देखता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हम देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए रहेगा करेक्ट, ए लिटिल डॉल के साथ वो खेलता हुआ देखता है, जबकि वो वास्तव में एक एल्फ था। When Patrick grabbed the little doll why was he surprised. जैसे ही ग्रैब्ड होता है फ्रेंड्स पकड़ना उठाना, जैसे ही उसने लिटिल डॉल को उठाया तो वो कैसे सरप्राइज हुआ। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि वो क्या था, it was a man of the tiniest size. ये वो एक आदमी था जो सबसे छोटी साइज का था, मीन बहुत ही छोटा उसका जो साइज था, डोल जितना। आगे चलेंगे। What did the elf grant Patrick. अब जो एल्फ होता है वो ना आदमी होता है, वो पैट्रिक को क्या ग्रांट देता है, किस बात की परमिशन देखता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे रहेगा ऑप्शन नंबर ए, एक विश, कि तुम कोई भी विश मांग सकते हो लेकिन मुझे इस कैट से बचा लो। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पैट्रिक होता है वो यही विश माँगता है कि भाई तू मेरा होमवर्क करवा दे और मैं तेरे को इस कैट से बचा के रखूँगा। ओके फ्रेंड्स, आगे है व्हाट वॉज पैट्रिक्स विश। अब कहता है कि पैट्रिक की जो विश थी वो क्या थी। तो फ्रेंड्स यहाँ अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमारा होमवर्क रहेगा दी और the elf should do his homework, कि एल्फ है वो उसका होमवर्क करे, यही उसकी इच्छा थी। For how long time was the elf to do Patrick's homework. अब कहता है कि कितने दिन पैट्रिक का होमवर्क करना था एल्फ को। तो फ्रेंड्स हम देखते हैं कि थर्टी, अगर डेज पूछा जाता तो हम थर्टी फाइव लिख देते, लेकिन यहाँ पे डेज में आंसर नहीं है तो हम जो, जो आंसर टिक करेंगे वो क्या रहेगा, जो हमारा ऑप्शन नंबर बी है, till the end of the semester. जब तक सेमेस्टर का एंड होता है, जब तक ये एग्जाम होते हैं तब तक उसको होमवर्क करना होता है। Who was the true to his word. अब कहता है कि अपने शब्दों का पक्का या सच्चा कौन था। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो होगा एल्फ। एल्फ जो एल्फ होता है वो अपने वचन का पक्का है, अपने वर्ड्स का पक्का है। आगे चलेंगे। द एल्फ बिगेन टू. अब कहता है कि एल्फ क्या करना शुरू कर देता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी रहेगा करेक्ट, डू पैट्रिक्स होमवर्क। ठीक है, जबकि हम देखते हैं वो पैट्रिक को हार्ड वर्क करना सिखा देता है फ्रेंड्स, कि वो होमवर्क करना शुरू कर देता है और लास्टली वो सक्सेस भी रहता है। पैट्रिक होता है वो होमवर्क खुद ही करता है अपना।
In which subject Patrick was out of luck. अब कहता है कि कौन सा ऐसा सब्जेक्ट था जिसमें वो आउट ऑफ लक था, मीन्स उसको बिल्कुल भी उसमें कोई भी ग्रेड, कोई भी ऐसे अपॉर्चुनिटी या हम कह सकते हैं कि सक्सेस नहीं मिलती थी, तो वो था फ्रेंड्स मैथ्स। मैथ्स में पैट्रिक का बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था, न ही उसको कुछ ग्रेस मिलती थी। आगे है in which subject do we solve the exercise of addition, subtraction with division and fraction. अब कहता है कि ये एक्सरसाइज हम कौन से सब्जेक्ट में करते हैं, तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है मैथ्स में हम इस तरह की जो एक्सरसाइजेज करते हैं। <clears throat> What position did Patrick get in his semester result. अब कहता है कि जो रिजल्ट आता है तो जो पैट्रिक है वो क्या ग्रेड लेता है, पोजीशन लेता है, तो यहाँ पे ए प्लस रहेगा फ्रेंड्स, ठीक है। आगे है who help the elf in doing homework, Patrick's homework. अब कहता है कि जो एल्फ पैट्रिक का होमवर्क करता है तो उसमें उसकी सहायता कौन करता है, तो जैसा कि आपको बताया पैट्रिक हिमसेल्फ ही वो होमवर्क करता था और वो ही उसकी हेल्प करवाता है। आगे चलेंगे, what type of a kid was Patrick now. अब कहता है कि स्टार्टिंग में जो पैट्रिक था एक डल नीरस बच्चा होता है, लास्टली वो कैसा बन जाता है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आएगा मॉडल, एक आदर्श बच्चा वो बन जाता है। और इसी के साथ हमारी जो कहानी है वो हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट हुआ फ्रेंड्स। किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में डाल देना। ओके फ्रेंड्स, और इसी के साथ have a good day and best of luck.